हेलो गाइस, तो स्वागत है आप सभी का आपके इस यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Ankit Singh और जैसे कि आप सभी को पता है मेरा भी नाम अंकित है। तो गाइस आज मैं आपको बात करने वाला हूँ इस अपनी वीडियो में CLAT एग्जाम के बारे में, जो कि कॉमन लॉ एक लॉ के लिए एंट्रेंस टेस्ट है जिसके लिए मैंने वीडियो बनाई थी। उसके लिए अभी भी बहुत से बच्चे इस प्रॉब्लम में हैं कि CLAT 2021 अभी तक postponed क्यों नहीं की गई। तो मुझे लगा कि यार ये फैक्टर हो सकता है कि शायद ये बच जो NLU है CONSORTIUM वो इस चीज़ के बारे में सोच रही हो कि पहले एक बार एग्ज़ाम फॉर्म के जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाए, उसके बाद हम कुछ डिसीजन दें, क्या मतलब एक बार सारे बच्चे रजिस्टर तो हो जाए। तो देखो postpone CLAT 2021 से स्टूडेंट, तो स्टूडेंट बहुत बोल रहे हैं, ट्विटर पे बोल रहे हैं। आ, मैंने एडवोकेट अनुभव सहाय जो कि आप जानते ही होंगे उनको, वो उन्होंने हर एग्ज़ाम को postpone के लिए बहुत मदद की है बच्चों की। तो CLAT के लिए भी उन्होंने मदद की है। उन्होंने एक ट्वीट किया है कि CLAT 2021 को भी postpone करना चाहिए, जो कि एग्जैक्ट जून 13 को होने वाला है और अभी तक उसके रिलेटेड कोई न्यूज़ क्यों नहीं है। तो जैसे ही थोड़ा प्रेशर पड़ता है, देखो प्रॉब्लम क्या है, बोर्ड एग्ज़ाम के लिए क्या हुआ, उन्होंने ट्वीट किया तो बच्चों ने रीट्वीट करके उसको इतना ट्रेंडिंग पे लाया कि वो न्यूज़ एकदम ट्रेंड पे था पॉलिटिकल में। पर CLAT के इतने स्टूडेंट नहीं है ना, आप मान रहे हो ना, इतने भी नहीं है तो, और उतने एक्टिव भी नहीं है कि वो जाके उसको रीट्वीट करे सब करे। बहुत से लाइक आए उस पर भी, बहुत से कमेंट भी हुए, पर उतना ग्रेस नहीं मिला कि वो ट्रेंडिंग पे आ जाए। तो वही प्रॉब्लम हुआ, इसलिए गवर्नमेंट तक इतनी बात पहुंची नहीं। तो देखो NLU consortium to close register registration tomorrow, यानी कि आज रजिस्ट्रेशन मई 15 आज ख़त्म हो जाएगी। तो ये बात आपको, तो शायद आज जो है NLU कोई ना कोई डिसीजन आज नहीं, मतलब आज जब रजिस्ट्रेशन ख़त्म हो जाएगा तो अब उनको पता चल जाएगा कि इतने बच्चे CLAT का एग्ज़ाम एप्लीकेशन फॉर्म सब भर चुके हैं। तो एक बार उनको सब मिल जाएगा कि इतने बच्चे हैं रजिस्टर, तो फिर वो लोग अब कोई डेट शायद सुनाने की, देखो एक फैक्टर रहता है कि आ, कितने बच्चे रजिस्टर, जैसे मैंने कोई एक एग्ज़ाम और मालूम है जैसे कॉमेडी के है, वो उसकी एप्लीकेशन भी जो है वो मई ट्वेंटी तक चलने वाली है, तो एप्लीकेशन फॉर्म मई ट्वेंटी तक है, तो उसको भी अभी तक postpone करने की डेट नहीं दी गई है। तो मुझे ऐसा लगा कि यार शायद ये एक फैक्टर है कि एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्टेड है, इसलिए वो लोग सीधा postpone नहीं कर रहे, क्योंकि बच्चे हैं, क्योंकि बच्चे जो हैं वो फिर एप्लीकेशन फॉर्म भी नहीं करेंगे, फिर से उनको एप्लीकेशन फॉर्म ओपन करना पड़ेगा, सब कुछ करना पड़ेगा। तो ये एक फैक्टर मुझे लगता है। बहुत सारे बच्चे ट्विटर पर ट्वीट, तो ये आप एक ट्वीट देख सकते हो, hashtag CLAT please postpone twenty twenty one, I am from Tripura and is and in this difficult situation I cannot travel to Kolkata to appear in the exam, please postpone the exam. बिल्कुल सही बात है यार, त्रिपुरा से कोलकाता तक जाने का डिसीजन, अगर आप ट्रेन से जाओ, बस से जाओ या फिर खुद की गाड़ी से जाओ, यार एक्सपेंसेस भी होते हैं, बहुत सारे खर्चे भी हो जाते हैं। इतने सब एक एग्ज़ाम देने के लिए अगर मैं पाँच हज़ार छः हज़ार रुपये खर्चा कर रहा हूँ तो यार बहुत ज़्यादा नहीं हो जाता। एक बार बस से ठीक है यार, बस से थोड़ा पैसा कमाना, पर बस से रिस्क इतना ज़्यादा हो जाता है। तो यही सब बात गवर्नमेंट को समझना चाहिए और CLAT को भी postpone करना चाहिए। हर एग्ज़ाम को अगस्त में शिफ्ट किया जा रहा है तो why not CLAT civil services के एग्ज़ाम जो है, जो कि 27 जून को होने वाले थे, अब उसको 10 अक्टूबर कर दिया है। तो सोच रहे हो 27 जून को जो होने वाले थे उसकी डिसीजन आ चुकी है, पर जो 13 जून को होने वाला है उसका डिसीजन अभी तक नहीं आया। तो यही सिस्टम चल रहा है, क्या कर सकते हैं, बस आपको होप नहीं छोड़नी है। इसके बारे में ट्विटर पे भी बहुत सारा ट्रेंडिंग चल रहे हैं, मतलब ट्रेंडिंग तो नहीं है, मतलब बातें चल रही हैं। जल्दी न्यूज़ आएगी यार, कोई एग्ज़ाम होना पॉसिबल नहीं है, टेंशन नहीं है। तो कोई भी अपडेट, लेटेस्ट न्यूज़ जो भी होगी मैं आपको दूंगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करना।